कोडेक्स जीगेस के बारे में सुना है? दोस्तों, एक ऐसी रचना जो बेहद कम टाइम में लिखी गई हो और शैतानों की पूजा करने के लिए प्रेरित करती हो। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि इस बुक को लिखने के पीछे लेखक की कोई ऐसी इच्छा नहीं थी, वो बस एक अनोखी रचना का निर्माण करना चाहता था। लेकिन अस्तित्व में आई ये पुस्तक जो डेविल बाइबल के नाम से प्रसिद्ध है, इतनी रहस्यमय ये बुक है उतना ही इससे जुड़े कुछ खास फैक्ट भी। आखिर ऐसी पुस्तक का निर्माण कैसे हुआ होगा और क्यों हुआ होगा, ये आज भी एक पहेली ही है। आइए जानते हैं इस बुक से जुड़ी कुछ खास बातों के बारे में। दोस्तों, इस बुक को एक सन्यासी ने बनवाया था लगभग तेरहवीं शताब्दी के समय में, ऐसा इतिहासकार का मानना है। लेकिन जिस तरह से इस पुस्तक का निर्माण हुआ था वो अपने आप में एक अनसुलझा रहस्य है। इस बुक को इतने कम टाइम में लिखा गया है कि आज के समय में हम ऐसा करने की सोच भी नहीं सकते। ये असंभव कार्य किसी प्रेरणा से हुआ, इसके पीछे की रोचक कहानी आपके रोंगटे खड़े कर देगी। दोस्तों, कोडेक्स जीजा के नाम से भी जानी जाने वाली ये पुस्तक बेहद बारीकी की कला का एक नमूना है, जिसके बारे में आज के टाइम में कोई सोच भी नहीं सकता। दोस्तों, डेविल बाइबल नाम की ये पुस्तक हमें शैतान के रास्ते पर ले जाने के उद्देश्य से लिखी गई है, क्योंकि इसका ज़्यादातर भाग शैतान की पूजा, उसके आवाहन और ल्यूसीफर रिचुअल से भरा पड़ा है। लोगों की माने तो ये होली बाइबल के एकदम विपरीत पुस्तक है। दोस्तों, इस पुस्तक का नाम डेविल बाइबल इसलिए पड़ा क्योंकि इसे किसी दैवी शक्ति ने नहीं बल्कि एक शैतानी शक्ति की प्रेरणा से के जरिए लिखा गया है। जितनी रहस्यमय ये किताब है उससे भी ज़्यादा बड़ा रहस्य इसके निर्माण को लेकर है। दरअसल इस पुस्तक का निर्माण सिर्फ एक रात में ही किया गया था, जो कि इंसानों की बस की बात नहीं है। एक व्यक्ति जिसे एक राजा ने मौत की सज़ा दे दी थी, उसने राजा को खुश करने के लिए एक बहुत ही अनोखी पुस्तक लिखने की डील की। राजा ने भी उसे एक रात में उस पुस्तक लिखने के लिए छोड़ दिया, लेकिन जब कुछ समय बीत गया तो उस व्यक्ति को अपनी गलती का एहसास हो गया और उसने किसी तरह की दैवीय शक्ति का सहारा लेने की बजाय गलत और शैतान लूसीफर का आवाहन किया। उसने एक डील की जिसमें लूसीफर को उसके लिए एक ऐसी अनोखी किताब लिखनी थी जिसे पहले कभी लिखा न गया हो। बदले में वो व्यक्ति पहले सन्यासी था, उसे अपना सब मानकर उसकी पूजा करेगा और अपनी आत्मा को उसके नाम कुर्बान कर देगा। लूसीफर ने उसकी प्रेयर को स्वीकार कर लिया और सुबह जब वो व्यक्ति उठा तो उसके सामने एक अद्भुत किताब थी। दोस्तों, जब उस पुस्तक को पढ़ने की कोशिश की गई तो सब हैरान रह गए, क्योंकि ये कोई दिव्य ग्रंथ न होकर शैतान की स्तुति करने वाला एक ग्रंथ था। उस बुक को नष्ट करने की कोशिश भी की गई, लेकिन इस पुस्तक के साथ घटने वाली घटनाएँ हर बार लोगों को हैरत में डाल देती थी। ये पुस्तक जहाँ भी जिसके भी पास जाती, वो व्यक्ति दिव्यता को खोने लगता था और उसका मानसिक संतुलन बिगड़ जाता था। दोस्तों, लोगों का कहना था कि उन्हें इस पुस्तक में से शब्द बाहर निकलकर जलते हुए दिखाई देते थे। ये पुस्तक आज एक संग्रहालय में स्टोर की गई है। दोस्तों, इस बुक को लिखा गया था तेरहवीं शताब्दी में Benedictine monastery of Podlazice in Bohemia नाम की जगह पर, जो कि चेक रिपब्लिक का हिस्सा है। इस पुस्तक को इल्यूमिनेटी सीक्रेट सोसाइटी के लिए एक संदेश की तरह रखा गया है, ऐसा लोगों का मानना है। जिस तरह होली बाइबल लोगों को सही रास्ते पर ले जाती है, उसी तरह डेविल बाइबल लोगों को शैतानी रास्ते पर ले जाने के लिए लिखी गई है। ये बुक इतनी बड़ी है कि इससे उठाने के लिए कम से कम दो लोगों की ज़रूरत पड़ती है। इसकी लंबाई 36 इंच इंच 120 इंच चौड़ाई और मोटाई 8 इंच है। इसका वजन भी एक पाउंड है, जिसकी वजह से ये किताब आखिर लिखी कैसे गई है, अब तक के सबसे बड़े रहस्य में से एक बनी हुई है। इस पुस्तक को लिखने के पीछे किसी का क्या मकसद था और किसने इसे लिखा है, ये आज तक स्पष्ट नहीं हो सका है। लेकिन फिर भी लोगों की माने तो एक ऐसे व्यक्ति ने जिसने अपने अंतिम समय में शैतान से एक सौदा किया था अपनी रूह के बदले, अनोखी पुस्तक की रचना की मांग की थी और शैतान ने बदले में उसे ये गिफ्ट दिया। इस पुस्तक ने कई जगहों की यात्रा की है। समय के साथ लेकर जहाँ भी ये गई है, लोगों के बुरे विकारों का प्रतीक बनकर उसमें बुराई के बीज बोए हैं। पचासी किलो की इस बुक में पहले पन्ने पर ही शैतान का चित्र है, जो इसे भयानक बनाता है। इसे बनाने के लिए 160 गधों की चमड़ी का इस्तेमाल किया गया है और 310 पन्ने हैं, जो ज़्यादातर शैतान के आवाहन से जुड़ी विधियों से भरे पड़े हैं। इस पुस्तक की सबसे बड़ी रहस्यमयी बात है कि आखिर इसे किसने लिखा होगा। इस पुस्तक पर शोध करने वाले लोगों का कहना है कि इसे बनाने में एक ही व्यक्ति के तीस साल लगेंगे। इतने समय तक एक ही तरह की स्याही की उम्र का होना और समान लिखावट में लिखा जाना बिल्कुल असंभव है। शोध में सामने आने वाली सबसे बड़ी बात यह है कि इसे जिस किसी ने भी लिखा है, सिर्फ एक ही रात में सबसे कम समय में लिखा है। इसी वजह से इसे लिखने में इस्तेमाल होने वाली स्याही और लिखावट एक ही उम्र की होना। आज के युग में सिर्फ कुछ ही व्यक्त में इस तरह की पुस्तक को लिखना बेहद मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। डेविल बाइबल के रहस्य यहीं तक सीमित नहीं है।
दोस्तों, इस पुस्तक को आखिर लिखा किस उद्देश्य से है, इसे भी आज तक समझा नहीं जा सका। ब्लैक मैजिक जैसी स्पेल लिखने के लिए तो हजारों बुक छपी होंगी, लेकिन सीधे शैतान की पूजा आखिर कौन करना चाहता होगा? कुछ लोगों का मानना है कि इसके पीछे इल्यूमिनेटी सीक्रेट सोसाइटी हो सकती है। इसके बारे में माना जाता है कि यह शैतान की पूजा करती है और उसके लिए ही किसी प्रेरणा के जरिए इस पुस्तक को लिखा गया होगा। दोस्तों, हालांकि इस बात में इतनी सच्चाई है इसे जाहिर नहीं किया जा गया है, लेकिन लोगों का ऐसा भी मानना है कि इस पुस्तक का निर्माण शैतान की पूजा के लिए ही हुआ है।
है।
दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।